हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका study247 में। आज हम लोग बात करेंगे constitution of India के एक इम्पोर्टेंट टॉपिक जो है Local Self Government। ये Local Self Government जो कि कंप्राइजेज है दो चीज़ों में, एक है Panchayat Raj और दूसरा है म्यूनिसिपैलिटी। ये दो चीज़ों से बनी है ये Local Self Government। तो आज हम इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे। ये video Local Self Government की जो पूरी डिटेल एनालिसिस है वो हम करेंगे, पूरी डिटेल एक्सप्लेन करेंगे। Panchayat Raj सिस्टम क्या होता है, म्यूनिसिपैलिटी के प्रोसीजर क्या है, क्या क्या है, उसको इलेक्शन में कैसे लागू किया गया, कॉन्स्टिट्यूशन में उसको कैसे लाया गया, उन सब चीज़ों के बारे में हाँ आज हम डिटेल में बात करेंगे। तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा जो कि कोई भी पब्लिक सर्विस एग्जामिनेशन है स्टेट के, या साथ ही साथ जो पीसीएस है या tps है, tcs है, उन सब एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। तो आप लोग ज़रूर इस वीडियो को अंत तक देखिए। शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले हम बात करते हैं Local Self Government होता क्या है। ये Local Self Government दो चीज़ों से बनी है, एक है Panchayat Raj सिस्टम और दूसरा है म्यूनिसिपैलिटी। ये रूरल गवर्नमेंट में या रूरल एरिया में डिसेंट्रलाइज पावर किया गया है जिसके जरिए वो है Panchayat Raj, और Urban एरिया में डिसेंट्रलाइज पावर को किया गया है जिसके जरिए वो है म्यूनिसिपैलिटी। तो इन दो चीजों से बनी है ये Local Self Government। Local Self Government की जो फादर कहा जाता है वो है लॉर्ड रिपन। ये मुगल टाइम पे या खास करके हम बोले तो ब्रिटिश india के जब रूलिंग था india के ऊपर, उस समय लॉर्ड रिपन जो थे उनके टाइम पे इस Local Self Government को लागू किया गया था india में। तो इसीलिए लॉर्ड रिपन को कहा जाता है father of Local Self Government in India। ये Local Self Government जब बनी, ये थ्री टायर स्ट्रक्चर के साथ बनी थी। ये थ्री टायर स्ट्रक्चर क्या क्या है, Panchayat Raj के बारे में अगर हम बात करें, ये Panchayat Raj थ्री टायर सिस्टम में बनी थी। Local Self Government में खास करके Panchayat Raj के बारे में हम बात कर रहे हैं, तो ये था थ्री टायर सिस्टम है। एक है ग्राम पंचायत, दूसरा है पंचायत समिति और तीसरा है जिला परिषद। तो ये ग्राम पंचायत ये विलेज लेवल में है, पंचायत समिति जो है ये ब्लॉक लेवल में है, और जिला परिषद जो है वो है डिस्ट्रिक्ट लेवल में। तो ये तीन लेवल में इसको डिवाइड किया गया है Panchayat Raj सिस्टम को। ये अपग्रेडेड पोर्शन है, यानी ग्राम पंचायत से लेके ये पंचायत समिति जाता है, यानी विलेज से लेके ब्लॉक में जाएगा और फिर ब्लॉक लेवल में से ये जाके डिस्ट्रिक्ट लेवल में जाएगा। तो ये विलेज लेवल से ब्लॉक लेवल तक और फिर ब्लॉक लेवल से डिस्ट्रिक्ट लेवल तक जाता है। तो इसी को कहा जाता है थ्री टायर सिस्टम।
अगर हम Panchayat Raj सिस्टम की एम की बात करें या aim and objective of Panchayati Raj system, यह है to develop local self government in district, zone and villages, यानी Local Self Government को डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, जोन लेवल पे और विलेज लेवल पे उसको कैसे लागू किया जाए, उसको कैसे इंप्लीमेंट किया जाए और इससे ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कैसे लिया जाए, उसी को कहा जाता है Panchayat Raj सिस्टम की aim. The constitution of India in article 40 enjoyed, यानी यहाँ पे देख सकते हैं हम आर्टिकल 40 पे, ये constitution of India की जो आर्टिकल 40 है ये कहाँ पे है, ये है directive principle of state policy, इसी पे ये आर्टिकल है आर्टिकल 40, यहाँ पे कहा गया है Local Self Government के बारे में। Directive principle of state policy एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर है constitution of India में। तो ये कॉन्स्टिट्यूशन की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है directive principle of state policy. इसमें कहा गया है स्टेट, यानी यहाँ पे अलग-अलग स्टेट के बारे में नहीं कहा गया, स्टेट का मतलब होता है राष्ट्र, राष्ट्र यानी देश रेस्पॉन्सिबल है कुछ राइट के ऊपर जो राइट स्टेट लागू करने में या लागू करने के लिए दायबद्ध है। ये स्टेट इन चीजों के बारे में या इन चीजों को लागू करने के लिए रेस्पॉन्सिबल है। तो इसी जो चीजों को रखा गया है वो सारे के सारे चीज directive principle of state policy में रखा गया है। इसी में रखा गया था ये Panchayat Raj सिस्टम के बारे में, ये रखा गया था आर्टिकल 40 में। तो एग्जाम में अगर पूछा जाए कौन से आर्टिकल में रखा गया है Panchayat Raj सिस्टम यानी Local Self Government को लागू करने के लिए, वो रखा गया था आर्टिकल 40 में। फिर बाद में जाके इसको लागू किया गया। ये लागू किया गया कब? सेकेंड अक्टूबर यानी 2 अक्टूबर को 1959 में राजस्थान और आंध्र प्रदेश में, ये दो स्टेट में ये Panchayat Raj सिस्टम को लागू किया गया। 2 अक्टूबर 1959 को सबसे पहले नागौर डिस्ट्रिक्ट है राजस्थान के एक नागौर डिस्ट्रिक्ट, वहां पे यह लागू किया गया। फिर उसी को कॉपी करते हुए आंध्र प्रदेश के एक डिस्ट्रिक्ट में इसको दोबारा फिर लागू किया गया। तो अगर पूछा जाए एग्जाम में कि ये Panchayat Raj सिस्टम को कब लागू किया गया, ये लागू किया गया सेकेंड अक्टूबर या 2 अक्टूबर 1959 को। कौन सी डिस्ट्रिक्ट पे? राजस्थान के एक डिस्ट्रिक्ट जिसका नाम है नागौर डिस्ट्रिक्ट। जब ये लागू किया गया इससे पहले अलग-अलग कमेटी बनी थी इसको रिव्यू करने के लिए। सबसे पहले ये लागू करने के लिए सबसे पहला जो कमेटी बनी थी वो था बलवंत राय मेहता कमेटी। इसी कमेटी के रिकमेंडेशन के जरिए ये Panchayat Raj सिस्टम को लागू किया गया था। फिर उसके ऊपर रिव्यू किया गया बाद में जो था वो अशोक मेहता कमेटी, फिर आगे चल के और एक कमेटी बनी थी और लास्ट में ये एल एम सिंघवी कमेटी बनी थी, जिसको रिव्यू कर रहा था आगे की जो कमेटी बनी थी उसके ऊपर। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं बलवंत राय मेहता कमेटी, जो पंचायती राज सिस्टम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पंचायती राज सिस्टम लागू हुआ इसी अमेंडमेंट के जरिए या, या इसी कमेटी के जरिए, जिसको कहा जाता है बलवंत राय मेहता कमेटी। यह कमेटी अपॉइंट किया गया था 1957 को, जो खास करके दो चीजों को देख रहा था या दो चीजों की जो इंप्रूवमेंट है इसको चेक कर रहा था। वो कौन कौन सा है? एक है कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम, इसी की जो वर्किंग है उसको चेक कर रहा था, और दूसरा जो है वो है नेशनल एक्सटेंशन सर्विस। इन दो चीजों की जो इंप्लीमेंटेशन है या उसकी जो काम है उसको चेक कर रहा था ये कमेटी। ये कब हुआ? यह 1957 को। इसी कमेटी के सजेशन जो बना वो है पंचायती राज सिस्टम। ये दो चीजों को स्टडी करने के बाद, इनको एग्जामिन करने के बाद लास्ट में जो बलवंत राय मेहता कमेटी एक सजेशन लेके आए थे जिसका नाम है पंचायती राज। तो इनमें रिकमेंडेशन कौन किया गया था? इसमें रिकमेंडेशन था पंचायती राज सिस्टम जो है वो थ्री टायर सिस्टम होगा, यानी सबसे नीचे होगा ग्राम पंचायत, फिर इसके ऊपर होगा पंचायत समिति और फिर इसके ऊपर में होगा जिला परिषद, यानी ये ऊपर की तरफ जाएगा। सबसे नीचे होगा ग्राम पंचायत जो कि विलेज लेवल में होगा, पंचायत समिति जो कि ब्लॉक लेवल में होगा और जिला परिषद जो कि डिस्ट्रिक्ट लेवल में होगा। ग्राम पंचायत में जो मेंबर सिलेक्ट होंगे वो डायरेक्टली इलेक्टेड होंगे और फिर बाद में जो पंचायत समिति और जिला परिषद में जो मेंबर होंगे उनको इनडायरेक्टली इलेक्ट किया जाएगा, यानी इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव के जरिए उनको सिलेक्ट किया जाएगा। पंचायत समिति जो है वो एग्जीक्यूटिव बॉडी होगा, यानी जितने भी काम होंगे उन सारे काम को एग्जीक्यूट करेगा पंचायत समिति। और जिला परिषद जो है वो है एडवाइजरी और सुपरवाइजरी बॉडी, यानी जिला परिषद जो है ये जब जित, जितनी भी चीज़ों को लागू किया जाएगा उन सब चीज़ों को सुपरवाइज करेगा और एडवाइस करेगा। कौन? यह है जिला परिषद, और इसको इंप्लीमेंट करेगा जो है वो है पंचायत समिति। District collector would be the main chairman of the जिला परिषद। जिला परिषद का चेयरमैन कौन होंगे? वो के डीसी यानी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर। फिर आता है अशोक मेहता कमेटी। अशोक मेहता कमेटी कब बनी? ये बनी 1977 में। तो बलवंत राय मेहता कब बनी थी? ये बनी थी 1957 में, यानी उसके 20 साल बाद। फिर इसको रिव्यू करने के लिए फिर से दूसरा कमेटी बनाया गया जो है अशोक मेहता कमेटी। अशोक मेहता कमेटी इसी बलवंत राय मेहता कमेटी को रिव्यू करने के लिए, उसकी जो शॉर्टकमिंग है उसको कवर अप करने के लिए बनाया गया था। तो इसकी रिकमेंडेशन में खास करके दो चीज़ों को रखा गया है। एक है इनकी रिकमेंडेशन में जो थ्री टायर सिस्टम है, जो है जिला परिषद डिस्ट्रिक्ट लेवल और पंचायत समिति ब्लॉक लेवल और ग्राम पंचायत या ग्राम सभा, विलेज लेवल, इन तीन चीजों को इसको कम करके दो लेवल में यानी टू टायर सिस्टम को लागू करने के लिए बोल रहा था। ये रिकमेंडेशन कौन कौन सा, एक है जिला परिषद जो कि डिस्ट्रिक्ट लेवल में है और दूसरा जो है मंडल पंचायत जो कि विलेज लेवल में है। ये इसका पहला रिकमेंडेशन है। दूसरा इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशन जो है ये है टैक्सेशन होगा, यानी जिला परिषद या मंडल परिषद में जो भी कंपलसरी इंस्टीट्यूशन होंगे उन सारे इंस्टीट्यूशन में टैक्सेशन पावर होंगे जो फाइनेंशियल रिसोर्स को सपोर्ट करेगा। तो ये की रिकमेंडेशन है अशोक मेहता कमेटी के। अगला जो कमेटी बनी थी वो बनी थी जी वी के राव कमेटी। ये जी वी के राव कमेटी कब बनी थी? ये बनी थी 1985 में। इस कमेटी का रिकमेंडेशन क्या क्या है देख लेते हैं हम। सबसे पहला जो रिकमेंडेशन है, लोअर लेवल जो पंचायती राज सिस्टम है यानी ग्राम पंचायत, इस लेवल पे क्या होगा, प्लानिंग होगा, इंप्लीमेंटेशन होगा और मॉनिटरिंग होगा ऑफ रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम। यानी रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम में जितने भी प्लानिंग होंगे, इंप्लीमेंटेशन होंगे, उनको मॉनिटरिंग होंगे, वो सारे के सारे ग्राम पंचायत या ग्राम सभा में होंगे। फिर दूसरा जो रिकमेंडेशन है वो है district development commissioner would be created, यानी यहाँ पे एक डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर को क्रिएट किया जाएगा जो क्या करेंगे, जो होंगे एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ऑफ जिला परिषद। जिला परिषद के एक एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होंगे, वो सारे के सारे जितने भी काम होंगे उन सारे काम को देखभाल करेंगे, यानी इसको इंप्लीमेंटेशन कैसे हो रहा है उसको देखभाल करेंगे और साथ ही साथ इसकी सुपरवाइजेशन भी करेंगे। तो ये कौन है? ये है डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर। इसका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशन है वो है इलेक्शन होंगे। ये जीवी राव कमेटी के द्वारा देखा गया है जो भी कमेटी बनी थी पंचायती राज सिस्टम में, वो अगर स्टेचू यानी इसके अगर इलेक्शन के जरिए या इसको अगर चेंज नहीं किया जाए वो एक तरफा हो जाता है। इसीलिए पंचायती राज सिस्टम में एक सिस्टम को इन्वॉल्व किया गया या एक सिस्टम को लागू किया गया, वो है इलेक्शन सिस्टम, जहां पे हर पांच साल में यानी हर फाइव ईयर के बाद बाद क्या होगा, एक इलेक्शन होगा जिसके जरिए यहाँ पे जितने भी इलेक्टेड मेंबर है उनको सिलेक्ट किया जाएगा। तो इसी प्रोसेस को कहा गया है election to the level of Panchayati Raj system, यानी पंचायती राज सिस्टम में अब क्या होगा, इंट्रोड्यूस्ड इलेक्शन की इंट्रोड्यूशन होगी। तो ये जीवी के राव की मोस्ट इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशन है। अगला जो रिकमेंडेशन है वो है एल एम सिंघवी कमेटी के द्वारा जो रिकमेंडेशन किया गया, ये किया गया 1986 में। इस रिकमेंडेशन की मोस्ट इंपॉर्टेंट पैरामीटर क्या क्या है, ये जो पंचायती राज सिस्टम है जो अब से चल रहा है, उस पंचायती राज सिस्टम में डेमोक्रेसी को कैसे लागू किया जाए उसी को मद्देनजर रखते हुए, उसी को सबसे प्राइम फोकस में रखते हुए इस कमेटी का रिकमेंडेशन रखा गया है।
जिसमें कहा गया है कि ये जो Panchayat Raj सिस्टम है इसको कॉन्स्टिट्यूशनली रिकॉग्नाइज किया जाए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर है इस कमेटी का, या रिकमेंडेशन है। अगर हम माने तो रिकमेंडेशन के लिए ये जो रिकमेंडेशन है बहुत ही इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशन है, जिसमें कहा गया है ये Panchayat Raj सिस्टम को कॉन्स्टिट्यूशनल रिकॉग्नाइज किया जाए, यानी कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट के जरिए इसको एडॉप्ट किया जाए। और साथ ही साथ इसके जो इलेक्शन होता है, जो इससे पहले जो रिकमेंडेशन था कमेटी का, उस रिकमेंडेशन के जो इलेक्शन चालू हुआ था उस इलेक्शन को फ्री फेयर इलेक्शन में कन्वर्ट करने के लिए इस रिकमेंडेशन में बोला गया है। तो ये जो चार रिकमेंडेशन है, कमेटी है, ये Panchayat Raj सिस्टम में अलग-अलग टाइम पे आया है। तो ये रिकमेंडेशन को आप ध्यान से रखिए, इस कमेटी को आप ध्यान से पढ़िए, इसी से आपको एग्जाम में सवाल पूछा जाएगा। बढ़ते हैं आगे। अब ये जो Panchayat Raj सिस्टम है ये जो लागू हो गया, लेकिन इसको इम्प्लीमेंट करने में बहुत सारे तकलीफें आ रही थी, बहुत सारे दिक्कतें आ रही थी। इसी को मद्देनजर रखते हुए इसको, ये जो Panchayat Raj सिस्टम को कॉन्स्टिट्यूशनली अमेंडमेंट के जरिए इसको कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर में लाया गया, यानी रूरल Local Bodies इस नाम से ये अमेंडमेंट किया गया, जिसमें सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट में Panchayat Raj सिस्टम को कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर में लाया गया। सेवेंटी थर्ड जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है उसमें रखा गया Local Self Government, यानी Local Bodies जिसको कहा गया है पंचायत, और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट में रखा गया है म्यूनिसिपैलिटी को, यानी सेवेंटी थर्ड में होगा पंचायत और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट में होगा म्यूनिसिपैलिटी। इन दो चीजों को इनकॉर्पोरेट किया गया constitution of India में। सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट को अगर हम देखें, ये सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट लास्ट जो रिकमेंडेशन था उसके रिकमेंडेशन के जरिए इसको बाद में अलग-अलग लोगों के इनिशिएटिव के जरिए इसको अमेंडमेंट में लाया गया, जो लाया गया 1992 में, यानी 1992 अमेंडमेंट एक्ट के जरिए सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को लागू किया गया। ये एक्ट पार्ट 19 के जरिए कॉन्स्टिट्यूशन में लागू किया गया, जो खास करके बात कर रहा था पंचायत के बारे में, जिसमें 29 फंक्शनल आइटम होंगे और इसको रखा गया था इलेवेंथ शेड्यूल में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पे पूछा जाएगा, इसी से आपको क्वेश्चन मिल जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो एग्जाम में आने के चांसेस बहुत ज्यादा है। ये सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कौन से पार्ट में रखा गया? ये पार्ट में रखा गया नाइन, यानी नाइन्थ पार्ट में इसको रखा गया है। पार्ट 9 में इसको इनकॉर्पोरेट किया गया। फिर इसकी शेड्यूल जो है वो है इलेवेंथ शेड्यूल, इलेवेंथ शेड्यूल में इसको रखा गया और इसके अंडर में टोटल 29 फंक्शनल आइटम को रखा गया है।
ये अमेंडमेंट लागू हुआ 24 अप्रैल 1993 में, इसीलिए 24 अप्रैल को Panchayat Raj डे मनाया जाता है। 24 April is the Panchayati Raj day, इसलिए क्योंकि इसी दिन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के जरिए ये सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो कि Panchayat Raj है इसको लागू किया गया था। Part 9 of constitutional amendment contain article 243 to article 243 O. इसका मतलब है ये Panchayat Raj सिस्टम में जो आर्टिकल है, कौन सा आर्टिकल? आर्टिकल 243 से लेके 243 ओ तक, यानी ए बी सी डी करके फाइनली ओ तक जितने भी आर्टिकल होंगे वो सारे के सारे आर्टिकल किसके बारे में बात करेगा? ये Panchayat Raj सिस्टम के बारे में बात करेगा। तो ये आर्टिकल को लागू करने के लिए या Panchayat Raj सिस्टम को लागू करने के लिए किस आर्टिकल में बोला गया था? ये आर्टिकल में बोला गया था आर्टिकल 14, जो कि है directive principle of state policy में। अब हम देख लेते हैं जो आर्टिकल है ट्वेंटी फोर, 243 से लेकर 243 ओ तक। सबसे पहला जो है आर्टिकल वो है आर्टिकल 243, जो डेफिनेशन देगा किसके बारे में? Panchayat Raj सिस्टम के बारे में। 243 ए ग्राम सभा के बारे में बात कर रहा है। 243 B constitution of panchayat. 243 C composition of panchayat, जो कि है थ्री टायर सिस्टम, यानी तीन पार्ट में डिवाइड किया है, विलेज लेवल, ब्लॉक लेवल और डिस्ट्रिक्ट लेवल में। 243 डी मोस्ट इंपॉर्टेंट, 243 किसके बारे में बात कर रहा है? रिजर्वेशन ऑफ सीट, यानी यहाँ पे एस टी एस सी के रिजर्वेशन के बारे में बात करेगा, साथ ही साथ वुमेन पार्टिसिपेशन के बारे में बात करेगा, जो कि है वन थर्ड, वन थर्ड सीट जो है वो वुमेन के लिए रिजर्व रहेगा। इसी के बारे में बात किया गया है 243 डी में। 243 ई में बात किया गया है ड्यूरेशन ऑफ पंचायत, यानी ड्यूरेशन ऑफ पंचायत कितने साल के लिए रहेगा? ये साल रहेगा 5 ईयर, यानी 5 साल के लिए ड्यूरेशन रहेगा। 243 एफ वो है डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ मेंबर, अगर किसी वजह से किसी मेंबर को डिस्क्वालीफाई करना पड़े इसके लिए कौन सा आर्टिकल लागू होगा? ये आर्टिकल लागू होगा 243 F. Power authority responsibility of panchayat जो बात कर रहा है 243 जी के बारे में। 243 H power to impose taxes and funds of the panchayat. Constitution of finance commission जो रिव्यू करेगा फाइनेंशियल पोजीशन वो है 243 आई, ये भी इंपॉर्टेंट है। ऑडिट होगा पंचायत का 243 जे में। 243 के इंपॉर्टेंट ये है इलेक्शन ऑफ पंचायत, पंचायत में जो इलेक्शन होगा हर 5 साल में उस इलेक्शन के बारे में बात किया गया है 243 के में।
Application to union territory 243L, 243M part not to apply certain area, ये भी इंपॉर्टेंट है। कुछ एरिया जो है ये पंचायती राज सिस्टम की जो स्ट्रक्चर है उसमें नहीं आएगा, ये रखा गया है 243M में। आ, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। Continuance of existing law and panchayat, इसके बारे में बात किया गया है 243N में। और लास्ट जो है वो है bar to interference by court in electoral matter. Electoral matter में अगर कुछ दिक्कत होगा तो वो कोर्ट उसको इंटरफेयर कर सकता है, ये बोला गया है 243O में। तो अगर हम इसको पूरा डिटेल में देखें तो चार पांच चीजें हैं जो इंपॉर्टेंट है। एक सबसे पहला जो है वो है सीट रिजर्व है पंचायत के लिए, इसके बारे में बात किया गया है 243D में। 243I में बात किया गया है फाइनेंस कमीशन के बारे में। 243K में बात किया गया है इलेक्शन के बारे में। 243M में बात किया गया है कुछ एरिया के बारे में जो इस पंचायती राज सिस्टम के अंडर में लागू नहीं होगा। तो वो कौन-कौन सा एरिया है जिसके अंडर में ये पंचायती राज सिस्टम लागू नहीं होगा? खास करके स्टेट है नागालैंड, मेघालय और मिजोरम, इन तीन स्टेट में ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के जरिए जो पंचायती राज सिस्टम को लागू किया गया है वो डायरेक्टली लागू नहीं होंगे। इसके अलावा कुछ हिल एरिया है, मणि-, मणिपुर के जो डिस्ट्रिक्ट है उस कुछ डिस्ट्रिक्ट के हिल एरिया में ये लागू नहीं होंगे, और साथ ही साथ दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट में ये पंचायती राज सिस्टम लागू, लागू नहीं होगा। तो ये इंपॉर्टेंट एरिया है, आपको याद रखना है। स्टेट कौन सा, कौन कौन सा है? एक है नागालैंड, मेघालय और मिजोरम, हिल्स ऑफ मणिपुर और दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट। अब फिर बाद में इसको दिक्कत में आ रहा है, इसीलिए इसी दिक्कत को या इसी परेशानी को ओवरकम करने के लिए एक फिर से अमेंडमेंट लाया गया या फिर से कॉन्स्टिट्यूशन में थोड़ा चेंज किया गया, वो है PESA एक्ट। PESA एक्ट के जरिए इन सब चीजों में या इन सब एरिया में ये जो पंचायती राज सिस्टम है इसको डायरेक्टली और इनडायरेक्टली लागू कर सकते हैं। तो देख लेते हैं PESA एक्ट क्या है। ये PESA एक्ट का मतलब है panchayat extension to the schedule area. Schedule area जो जो है वहां पे पंचायत भी एक्सटेंशन कर सकता है। ये एक्ट, एक्ट लागू किया गया। इस एक्ट के जरिए कौन-कौन सा एरिया को कवर किया गया है, इसका ऑब्जेक्टिव कौन-कौन सा है, ये पार्ट 9 की जो आर्टिकल्स है या पार्ट नाइन की जितने भी आइटम्स है उन सारे आइटम्स शेड्यूल एरिया में लागू कर सकते हैं इस पीईएसए एक्ट के जरिए। ये क्या करेगा? ये प्रोवाइड करेगा self rule for the tribal population. Tribal population जो भी है उनके लिए ये सेल्फ रूल कर सकते हैं इस पीईएसए एक्ट के जरिए। ये पीईएस क्या करेगा? प्रिजर्व करेगा और साथ ही साथ सेफगार्ड करेगा किसका? Tradition and custom of tribal population. इस इन एरिया में जितने भी ट्राइबल पॉपुलेशन है उनकी ट्रेडिशन को, उनकी कल्चर को प्रिजर्व करने की दायित्व कौन रखता है? PES act. इसके अलावा पीईएस एक्ट एम्पावर करेगा पंचायत को ट्राइबल रिक्वायरमेंट के, उनकी जो अलग अलग रिक्वायरमेंट है उनके रिक्वायरमेंट के बेसिस पे। फिर आगे हम देखते हैं म्यूनिसिपैलिटी। Local self government में दो इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। सबसे पहला है पंचायत। अब तक हम पंचायत की बात कर रहे थे, अब हम बात करेंगे म्यूनिसिपैलिटी के बारे में। तो ये म्यूनिसिपैलिटी लागू किया गया सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के जरिए जो 1992 में आया था। ये लागू किया गया कब? ये लागू किया गया जून फर्स्ट 1993 में। ये Urban बॉडी जो है या म्यूनिसिपैलिटी जो है ये सब यहाँ पे ही नहीं हुआ, ये बहुत पहले से चल रहा है। ये म्यूनिसिपैलिटी सबसे पहले बनी थी 1687 या 88 में म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन बनी थी, जो कहाँ पे सेटअप हुआ था सबसे पहले? मद्रास में। मद्रास यानी अभी के जो चेन्नई शहर है उसी को कहा गया है मद्रास। तो यहाँ पे सेट शुरू हुआ था ये Urban Bodies डेवलपमेंट। फिर आगे चल के 1726 में म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन कहाँ पे बनाया गया? बॉम्बे और कलकत्ता सिटी में। तो ये ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है उनके द्वारा ये Urban Bodies यानी म्यूनिसिपल को लागू किया जा रहा था। लॉर्ड मायो एक रेजोल्यूशन लाए 1870 में, जिसके जरिए डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर के बारे में बात किया गया है। डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर हमने बोला था जो पावर होगा वो एक जगह पे कॉन्सेंट्रेट नहीं होगा, ये अलग-अलग एरिया पे इसको डिवाइड किया गया जाएगा। इसी को कहा जाता है decentralisation of power. Lord Ripon एक रेजोल्यूशन लाए जो 1882 में, जिसको, जिसको कहा गया Magna Carta of local self government, इसीलिए उनको लॉर्ड रिपन को कहा गया है father of local self government. फिर बाद में under the dyarchy system, dyarchy यानी डुअल गवर्नमेंट, इस डुअल गवर्नमेंट के जरिए ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 में Local Self Government एक ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट बन गया था। Local self government transferred subject बना कब? ये 1919 एक्ट में, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1919 जो एक्ट है उसमें local self government become transferred subject. Next जो आता है, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया था 1935, उस एक्ट में Local Self Government को डिक्लेयर कर दिया गया क्या? प्रोविंशियल सब्जेक्ट में। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स है, बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट्स है जो म्यूनिसिपैलिटी को कवर करता है।
आगे हम देखेंगे म्यूनिसिपैलिटी को कैसे सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के जरिए india में लागू किया गया। तो ये लागू किया गया पार्ट ए नाइन, जो पार्ट नाइन ए उसमें नाइन पार्ट नाइन के साथ ए जोड़ के इसको लागू किया गया। इस पार्ट में म्यूनिसिपैलिटी के इस पार्ट में आर्टिकल कितने होंगे, आर्टिकल 243 पी से लेके आर्टिकल 243 जेड जी तक एक्सटेंड किया गया है। इसको रखा गया है 12 शेड्यूल में। कॉन्स्टिट्यूशनल के जो 12 शेड्यूल है उनमें से लास्ट जो शेड्यूल है ट्वेल्थ शेड्यूल, उसी में रखा गया है म्यूनिसिपैलिटी कॉर्पोरेशन को या म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन को। ये शेड्यूल में कितने आइटम होंगे, ये यहाँ पे आइटम होगा 18 आइटम। Panchayat Raj सिस्टम में आइटम हो रहा था 29 और म्यूनिसिपैलिटी में आइटम कितना है 18। ये जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ म्यूनिसिपैलिटी है इसमें थ्री टाइप्स ऑफ म्यूनिसिपैलिटीज है depending upon the size, area and state की जो कंपोजिशन है उसके बेसिस पे। सबसे छोटा जो है वो है नगर पंचायत, जो नया नया रूरल से Urban बना उसको कहा गया है नगर पंचायत। फिर है म्यूनिसिपल काउंसिल, जो स्मॉलर Urban एरिया है उसको कहा गया है म्यूनिसिपल काउंसिल, और जो बड़ा Urban एरिया है उसको कहा गया है म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन। तो ये तीन टाइप के म्यूनिसिपैलिटी से। आगे हम देखेंगे म्यूनिसिपैलिटीज के जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स है उनके बारे में। तो म्यूनिसिपैलिटी के आर्टिकल शुरू होता है 243 पी से लेके 243 पी से लेके P Q R S T U V W X Y Z से लेके फिर आगे चल के उसको एक्सटेंड किया गया Z A B C D E F G तक, यानी 243 पी से लेके 243 जेड जी तक ये आर्टिकल एक्सटेंडेड है। तो ये आर्टिकल में से सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जो आर्टिकल 243 है। 243 टी किसके बारे में बात कर रहा है? ये म्यूनिसिपल की जो इलेक्शन होता है उसके बारे में बात कर रहा है। म्यूनिसिपल की ड्यूरेशन है 243 यू. डिस्क्वालिफिकेशन यानी किसी को अगर हटाना है तो वो काम करेगा 243 वी में। फाइनेंस कमीशन के बारे में बात किया गया है 243 वाई में। इलेक्शन ऑफ म्यूनिसिपैलिटी जिसमें बात किया गया है 243 जेड ए में। और lastly most important committee for district planning जो है आर्टिकल 243 जेड डी। तो ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जो पूछा जा सकता है एग्जाम में, खास करके म्यूनिसिपैलिटी के रिलेटेड। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको बहुत ही इंफॉर्मेटिव लगा होगा। इस वीडियो से आपको Panchayat Raj सिस्टम, म्यूनिसिपैलिटी के बारे में डिटेल में आपको पता चल गया होगा। ये Local Self Government के बारे में आज हम इस वीडियो में डिटेल में बात किया है। अगर आपको किसी और टॉपिक पे कॉन्स्टिट्यूशन हो या india जियोग्राफी या इंडियन history रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जिस पे आपको डिटेल एनालिसिस या डिटेल वीडियो चाहिए, आप लोग ज़रूर कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट करिएगा, हम लोग ज़रूर आपके लिए इस वीडियो को आपके सामने प्रस्तुत करेंगे। तो इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और किस टॉपिक पे आपको इस tpsc एग्जाम के लिए चाहिए आप लोग ज़रूर नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, हम लोग ज़रूर आपके लिए प्रस्तुत करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching and best of luck for your exam.